जय हिंद सभी साथियों को। साथियों, पिछले वीडियो मैंने बताया था ऑर्डिनेंस फैक्ट्री खमरिया की तरफ से जो वैकेंसी निकली थी, जिसकी आपकी यूनिट है जबलपुर, ऑर्डिनेंस जबलपुर के अंडर में आती है और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री खमरिया की तरफ से जो वैकेंसी निकली थी उसके बारे में मैं पूर्ण डिस्कस कर चुका हूं दोस्तों। लेकिन मैंने बताया था कि मैं आपको डेफिनेटली इसका फॉर्म कैसे भरना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट हैं, क्या-क्या इसके और कुछ है, इसका पूरा प्रोसेस मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। उसी बातें को मैं पूरा कर रहा हूं इस वीडियो में दोस्तों, ठीक है। तो इस वीडियो में बताऊंगा कि आप फॉर्म कैसे भरना है, फॉर्म कहां से मिलेगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा दोस्तों, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहिए, वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें दोस्तों, ठीक है, अगर अच्छी लगे तो। तो दोस्तों अभी मैं इसमें बताऊं आपको, ये जो वैकेंसी निकाली गई है आयुध निर्माण यानी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का हिस्सा है दोस्तों, ठीक है। सरकारी नौकरी है, कोई आपसे कहे कि एक प्राइवेट है, कोई प्राइवेट नहीं है, सरकारी नौकरी है, लेकिन कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर है, ठीक है दोस्तों। ये इसके अंदर सैलरी भी अच्छी खासी मिल रही है, इसके बारे में आपको पहले ही डिस्कस कर चुका हूँ, वो दोबारा डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और इसकी उसकी पिछली वीडियो की भी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसके बारे में और भी जानकारी मिल जाएगी दोस्तों। लेकिन बच्चे बोल रहे हैं कि सर इसके, इसके में अप्लाई कौन-कौन कर सकते हैं, आईटीआई कर रखी है प्राइवेट से, गवर्नमेंट से, कौन सी कौन सी, आपने किसी भी कॉलेज से कोई सी भी ट्रेड में कर रखी हो, आपके पास आईटीआई है, ठीक है। गवर्नमेंट आईटीआई का मतलब समझते हो आप, मतलब आपका आईटीआई एनसीवीटी से अप्रूव्ड होना चाहिए, गवर्नमेंट कॉलेज नहीं है, आपकी गवर्नमेंट जो एनसीवीटी है उसके द्वारा अप्रूव्ड कॉलेज होनी चाहिए। अब कॉलेज आपके प्राइवेट है चाहे आपकी सरकारी है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों, ठीक है। तो आपने अगर ITI Pass है, आईटीआई आपने कर रखी है, बस ITI Pass होना आपका अनिवार्य है दोस्तों, तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं ज़रूर, हंड्रेड परसेंट इसमें अप्लाई कीजिए। एज लिमिट अठारह से पैंतीस साल है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, सभी आ जाते हैं लगभग, ठीक है। कोई भी आपसे एप्लीकेशन फ़ीस भी इसमें नहीं लिया जा रहा है, कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस भी आपसे नहीं लिया जा रहा है, ठीक है। अब हम थोड़ा सा इसका और जान लेते हैं। लास्ट डेट आपकी ग्यारह मार्च है इसके फॉर्म की, और इस एड्रेस पर आपको फॉर्म को भेजना है। कैसे है, क्या कुछ है, पूरा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, ठीक है। तो अभी हम थोड़ा सा फॉर्म के बारे में चलते हैं, ठीक है। मोड ऑफ सिलेक्शन मैंने पहले बता दिया आपका, जो आपके आईटीआई में जो नंबर आए हैं उनके आधार पर आपकी मेरिट बनाई जाएगी। उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, एक प्रैक्टिकल टेस्ट लिया जाएगा जिस सब्जेक्ट में आपने आईटीआई कर रखी है वो, ठीक है। तो इसमें बेसिकली जो आपका काम है वो काम है आपका जो भी आपके हथियार वगैरह बनते हैं या अम्यूनिशन जो बनता है उसका, उसको देख रेख करना, उसको हैंडल करना है, ठीक है, वो आपका काम होता है। बहुत अच्छी जॉब है आपके लिए, ठीक है दोस्तों।
अभी हम बात कर लेते हैं कि इसमें इसका फॉर्म कहाँ है। फॉर्म का जो पीडीएफ है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप मिल जाएगा, या आप सीधा ही डायरेक्ट भी आप इसको फ्री जॉब अलर्ट से देख सकते हैं। डायरेक्ट लिख देंगे तो आप गूगल पे जाके डायरेक्ट भी लिख देंगे कि ordnance factory Khamaria recruitment 2024, तो भी आपको खुल के आ जाएगा दोस्तों, ठीक है, वो अलग बात है। अब उसके बाद हम बात करें आपको कि इसका आपको डॉक्यूमेंट वगैरह क्या-क्या लगाना है दोस्तों, ठीक है। जो ये आपका नोटिफिकेशन है उसी के नीचे इसका एप्लीकेशन फॉर्म भी दिया हुआ है दोस्तों, ठीक है। ये आपके और इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म आपको दिख भी रहा होगा। इस एप्लीकेशन फॉर्म में आपको करना क्या है, देखो ये एड्रेस दिया है, इस एड्रेस पे तो ये फॉर्म भेजना है, ठीक है। इसको भेजने के लिए आपको लिफाफा लेना है, लिफाफे पे क्या लिखना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। पहले हम फॉर्म का समझ लेते हैं कि फॉर्म में अंदर क्या-क्या करना है आपको। सबसे पहले आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाना है, ठीक है, और उसको सेल्फ अटेस्टेड करना है। फ़ोटो को क्या करना है, सेल्फ अटेस्टेड कर देना है फ़ोटो को, फ़ोटो इस पर चिपकाने के बाद, ठीक है। और उसके बाद ये तो आपका ऑटो में लिखा हुआ है जो है, इसका प्रिंट निकलवा लेना। आप प्रिंट किसी भी ई मित्र वाले पे जाके आपको प्रिंट निकाल देगा, दस पंद्रह रुपये में आपको प्रिंट निकाल के दे देगा दोस्तों। कोई भी आपका एप्लीकेशन फ़ीस इसमें है नहीं, कोई भी आपका डी डी I P O कुछ भी नहीं बनवाना है आपको, सिर्फ ये फॉर्म भरना है और आपको दस से पाँच रुपये का डाक टिकट लगा के अगर साधारण से भेजना है। अगर नॉर्मल आप मेल से भेजेंगे तो आपको तीस चालीस रुपये का खर्चा आएगा, आप मेल से भी सॉरी स्पीड पोस्ट भी कर सकते हैं तीस चालीस रुपये में। उसके बाद आपको करना क्या है कि जो अपने नाम है, दसवीं की मार्कशीट में जो नाम है उसको कैपिटल अक्षर में लिखना है, ठीक है। कोई भी नाम है आपका, जैसे आकाश है मेरा नाम, तो आकाश मैंने इस तरीका से कैपिटल अक्षरों में लिखना है, बड़े-बड़े अक्षरों में इसके नाम लिखना है, पूरा नाम लिख देना। उसके बाद फादर का नाम जो कुछ भी है आपका वो भी आपको कैपिटल अक्षर में ही लिखना है। इसमें लिखा नहीं है लेकिन जहाँ तक जहाँ तक आपको कैपिटल में ही लिख देना है। अगर आप लेडी हैं तो आपका हस्बैंड का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे आकाश, अब इसका ये फादर का नाम वो भी कैपिटल में लिख दिया, जैसे मैंने लिख दिया महेंद्र, ठीक है। इस तरीके से आपको वो भी कैपिटल में लिख देना। उसके बाद आपको लिखना है आपका डेट ऑफ बर्थ, जो आपके आयु सीमा क्या है उसको पहले आपको डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पहले दिन में लिखना है, जैसे एक दो तीन चार तीस तक जो भी आपकी है उसको लिख देना है। जैसे मैंने जीरो आठ जीरो आठ लिख दिया, उसके बाद मार्च में तो जीरो तीन लिख दिया, उसके बाद जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ आप लिख सकते हैं, ठीक है। आपकी जो एज जो लास्ट की ईयर है उसको आपको फोर डिजिट में लिखना है। ये ऊपर दे रखा है फॉर्मेट किस हिसाब से आपको लिखना है। ये लिखने के बाद आपको लास्ट डेट है आपकी ग्यारह मार्च, ग्यारह मार्च के दिन आपको आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो काउंट करनी है कि आपकी डेट जो आयु है वो कितनी हो रही है, ठीक है। उसके हिसाब से आपको काउंट करके इसमें लिखना है दोस्तों, ठीक है। ग्यारह मार्च के हिसाब से आपको लिख देनी है। जैसे अभी मैं इसका निकालूंगा तो ये मेरी जो डेट ऑफ बर्थ है वो हो रही है आपकी चौबीस साल, मेरी हो रही है चौबीस वर्ष, ये चौबीस ईयर और ग्यारह मंथ, ग्यारह मंथ और यहाँ पर हो गई आपके तीन दिन कम पड़ गए, ठीक है। तो ये हो जाएगी आपकी ट्वेंटी सेवन डेज, ठीक है। ये डेट ऑफ बर्थ हो गई। ये आप अपने हिसाब से इसका कैलकुलेटर है, आप निकाल सकते हैं, ठीक है। नेशनलिटी सबकी क्या है, इंडियन है सभी, तो इंडियन अपनी नेशनलिटी भर देंगे इंडियन, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी, जिस कैटेगरी से आते हैं उस कैटेगरी का आपको सर्टिफिकेट लगाना है जनरल को छोड़ के। जैसे मैं ओबीसी से आता हूँ तो मैंने ओबीसी लिख दिया दोस्त, ठीक है, OBC N C L non creamy layer, ठीक है, ये आप मैंने लिख दिया। ये लिखने के बाद फिर मैं एक्स सर्विसमैन हूँ तो येस करूँगा, अदरवाइज़ नहीं है तो नो कर दूंगा। जैसे मैं नहीं हूँ तो मैंने नो पे टिक कर दिया, येस को काट दिया। उसके बाद मैं कोई डिसेबिलिटी है या मैं कोई फिजिकली हैंडीकैप्ड हूँ, हूँ तो येस करूँगा, नहीं है तो अदरवाइज़ नो कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद अपना कंप्लीट एड्रेस लिखना है। कंप्लीट एड्रेस में क्या लिखना है, सबसे पहले आपका नाम लिखना है फादर का, फिर आपका विलेज जो भी है वो लिखना है। उसके बाद फिर आपको पोस्ट लिखना है कि आपका पोस्ट क्या है, और फिर उसके बाद आपको तहसील लिख देना है, तहसील क्या है आपकी, और उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट लिख देना है, ठीक है। पेन से लिखेंगे तो छोटा-छोटा आपका आ जाएगा। उसके बाद आपका स्टेट और उसके बाद आपका पिन कोड आ जाएगा, ठीक है। फिर इसमें आपके मोबाइल नंबर लिखने हैं, दो मोबाइल नंबर आपको इसमें लिख देने हैं इस कॉलम में, ठीक है। उसके बाद दो मेल आईडी लिखनी है, दोनों मेल आईडी इस इन कॉलमों में लिख देनी है। मेल आईडी भी आपकी हो गई। उसके बाद दो आपके आइडेंटिफिकेशन मार्क्स लिखने हैं बॉडी में जो भी हैं, जैसे मेरे हैं कट मार्क, ठीक है, cut mark on right knee, जो भी आपके हैं वो आप लिख दो, ठीक है, उसको लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये दोनों एड्रेस आपका लिख देते हैं, या ये मॉल ऑन या कोई आपका वो, ठीक है, आप नॉर्मली फॉर्म भरते होंगे तो आपका लिख देते होंगे, उसके हिसाब से आपके दो आइडेंटिफिकेशन मार्क्स का है कि बॉडी पे कोई भी दो चिन्ह ऐसे लिखने हैं, जब आप वहाँ पर जाएँ तो वो आपको पहचान लें कि आपका ये आपका है उसके हिसाब से, ठीक है। टेस्ट का मीडियम कौन सा है, आप अंग्रेजी में अपना ट्रेड टेस्ट देना चाहते हैं या हिंदी में देना चाहते हैं। मेरे को हिंदी अच्छी है तो मैं हिंदी में देना चाहूँगा, तो मैंने यहाँ पर हिंदी लिख दिया, ठीक है। उसके बाद फिर ये अगला आ गया आपका, इसमें दसवीं की वो लिखनी है, नेम ऑफ स्कूल और कॉलेज का, दसवीं का इसमें आपको भरना है, दसवीं टेंथ स्टैंडर्ड का, ठीक है। तो इसमें स्कूल का नाम, जिस स्कूल में आप पढ़े थे उस स्कूल का नाम लिख देना है। बोर्ड जो है, जैसे मैं राजस्थान से किया तो मेरा Rajasthan B S E R लिख दूंगा, या board of secondary education Rajasthan, या स्टेट बोर्ड भी लिख सकते हैं, ठीक है। एग्जाम पास, एग्जाम कब पास किया, जैसे मैंने एग्जाम पास किया दो हज़ार पंद्रह में, तो एग्जाम पास की ईयर है, सॉरी एग्जाम पास, एग्जाम के स्टेटस बताना है कि एग्जाम क्या है आपका, ठीक है। एग्जाम पा, एक पासिंग ईयर तो ये हो गई आपकी, पासिंग ईयर लिखना है आपको।
इसमें। तो पासिंग ईयर हो गई मेरी जैसे 2015 मैंने इसमें लिख दी दसवीं की। अब एग्जाम पास यानी आपकी परसेंटेज इसमें दिखाना है कि कितनी परसेंटेज बनी है, ठीक है। जितनी परसेंटेज बनी वो परसेंटेज आपको इसमें लिख देना है। तो ये दसवीं की डिटेल अपने पास हो गई। उसके बाद आता है आपकी आईटीआई की डिटेल्स इसमें लिखनी है कि आईटीआई की डिटेल क्या है। तो इसमें नेम ऑफ इंस्टीट्यूट या ऑर्गेनाइजेशन, जो जिस जहाँ से आपने आईटीआई किया उस इंस्टीट्यूट का नाम लिखना है। टाइम पीरियड कब है, कब से कब तक आपने किया, तो दो साल का टाइम पीरियड होता है, ठीक है। जैसे मैंने 2017 में ये स्टार्ट किया और 2019 में मेरी ख़त्म हो गई, ये लिख दिए। आईटीआई बैच नंबर का मतलब होता है कि आईटीआई का जो ऊपर मार्कशीट का एक नंबर लिखा होता है उसको बोलते हैं बैच नंबर। वो नंबर आपको यहाँ पर लिख देना है। कब पास किया आपने, मैंने 2019 में पास कर लिया, 2019 मेरे पासिंग ईयर हो गई। और इसमें सर्टिफिकेट नंबर और इशू डेट उस पर सर्टिफिकेट पे लिखा रहता है। जो आप सर्टिफिकेट लाते हो उस सर्टिफिकेट पर ऊपर एक नंबर लिखा रहता है जिसको एनरोलमेंट नंबर या अनुक्रमांक नंबर बोलते हैं वो, और नीचे एक डेट लिखी होती है सर्टिफिकेट पर, वो डेट यहाँ पर आपको लिख देनी है, ठीक है। उसके बाद आपको अप्रेंटिसशिप ऑर्डिनेंस फैक्ट्री से आपने कर रखी है तो इसमें देना है, नहीं अदरवाइज इसको नील मार देना है, ठीक है दोस्तों। आगे आपको एक्सपीरियंस कुछ है तो ठीक है, नहीं अदरवाइज इसको ऐसे नील मार देंगे, ठीक है दोस्तों। अब आगे आप जैसे जाएंगे तो इसमें आपको डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगाना है दोस्तों, वो डॉक्यूमेंट सबसे इम्पोर्टेंट है जिसके बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले proof of date of birth का प्रूफ क्या हो गया आपका, दसवीं की मार्कशीट, तो आपने यस लिख दिया, इसमें क्या लिख देंगे, यस, दसवीं की मार्कशीट लगा रहे हैं, ठीक है। फिर आ-, आता है आपका क्वालिफिकेशनल, जो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है वो भी आपका दसवीं का मार्कशीट हो गया, उसमें भी आप यस कर देंगे। फिर आपने I T I, N C B T का आई टी आई का वो लगाया है तो आप यस कर देंगे, लगाया है, ठीक है, यस कर दिए। फिर आपने अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का लगाया है, है तो ठीक है, नहीं तो आप नो कर देंगे दोस्तों, ठीक है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो ठीक है, नहीं तो अदरवाइज नो कर देंगे। Caste certificate S C S T और ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस के लिए लगाना है, अगर है लगा रहे हो तो उसको यस कर देंगे, ठीक है। और ओबीसी सर्टिफिकेट डिक्लेरेशन है वो अपेंडिक्स ए और बी इसमें नीचे दे रखा है। अगर ओबीसी कैंडिडेट और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट दो के लिए ही है वो परफॉर्मा, ठीक है। अगर मैं ओबीसी से आता हूँ तो मैं उसको लगाऊंगा और यस कर दूंगा, वो नीचे आएगा, मैं अभी आपको बता भी दूंगा कौन सा वो परफॉर्मा, ठीक है। उसके बाद आपको कंप्लीट बैंक डिटेल फॉर्म, एक बैंक डिटेल फॉर्म है वो S C S T candidate के लिए, जो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो आपको खर्चा पानी जो दिया जाएगा आने जाने का, उसके लिए आपको बैंक डिटेल चाहिए, ठीक है। तो वो S C S T candidate के लिए है, मेरे लिए नहीं है तो मैं नो कर दिया। S C S T candidate जो हैं वो ज़रूर इसको भरें दोस्तों। उसके लिए क्या है मैं आपको नीचे बता दूंगा दोस्तों, ठीक है। उसके लिए इसको, इसको मैं अलग से बताऊंगा नीचे।
ठीक है। वादर ऑल ऑफ जो डॉक्यूमेंट आप लगा रहे हो वो सभी सेल्फ सर्टिफाइड होने चाहिए, यानी खुद के साइन करना है। और खुद के साइन करने का मतलब क्या है कि आपको सबसे पहले उसका जो जीरोक्स होगी वो जीरोक्स पर नीचे जहाँ जगह हो वहाँ पर सबसे ऊपर लिखना है सेल्फ अटेस्टेड, फिर उसके नीचे आपको साइन मारना है, ठीक है, और फिर नीचे आपका फुल नाम लिख देना है। जैसे मैंने यहाँ पर साइन मार दिया, ये मेरा साइन हो गया, ठीक है। उसके, उससे पहले मैंने ऊपर लिख दिया सेल्फ अटेस्टेड, ये लिखने के बाद मैंने नीचे साइन मार दिया, उसके बाद जो मेरा नाम है वो मैंने नाम यहाँ पर लिख दिया इस हिसाब से आकाश, ठीक है। ये लिखने के बाद मेरा ये सेल्फ अटेस्टेड माना जाएगा दोस्तों, ठीक है। आगे two copies of photograph, photograph की दो कॉपी लगानी है, यानी एक तो आपको फोटोग्राफ लेके जो आपका फॉर्म है उसमें सबसे ऊपर यहाँ पर चिपका देना है, जो मैंने बताया था आपको। यहाँ पर एक फ़ोटो तो आपको यहाँ पर चिपका देना और एक फ़ोटो पे करना क्या है कि आपको बैक साइड पर फ़ोटो के पीछे की तरफ आपको उस पर नाम और डेट ऑफ बर्थ लिखना है, नाम और डेट ऑफ बर्थ लिखना है उस फोटो पर, और वो आपको बैक साइड पीछे की तरफ लिखना है, ठीक है, जहाँ से वो खाली रहता है आपका फ़ोटो पेज, और वो आपको एक उसी इन्वेलप में रख के भेज देना है उधर, ठीक है। वो आपको फिर उसके बाद आपका जो नाम है, अगर आप श्री हैं, श्रीमती कुमारी जो भी है, आपके नाम पे पहले यहाँ श्री पे टिक करो, उसके बाद अपना नाम लिख दो, जैसे मैंने लिख दिया आकाश, ठीक है। ये उसके बाद लिखने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर अपना सिग्नेचर कर देना है। सिग्नेचर करने के बाद फिर यहाँ पर डेट, जिस डेट में आप फॉर्म भर रहे हो वो डेट आपने लिख देनी है, ठीक है। जैसे मैंने आज फॉर्म भरा है तो आज तारीख हो गई सोलह फरवरी, तो मैंने लिख दिया सोलह फरवरी दो हज़ार चौबीस, ठीक है। प्लेस, जैसे मैं अभी राजस्थान के भरतपुर से भर रहा हूँ तो मेरी हो गई भरतपुर, ठीक है। इस तरीक़ा से मेरी प्लेस हो गई। उसके बाद आपको करना क्या है, ये सब कुछ भरने के बाद ये, ये फॉर्म था जो आपका ओबीसी के लिए मांगा था, जिसमें एट नंबर जो कॉलम आया था, इसको सेल्फ डिक्लेरेशन या डिक्लेरेशन बाई ये उन, उन कैंडिडेटों के लिए जो ओबीसी से फॉर्म भर रहे हैं। इसमें सबसे पहले अपना नाम लिखना है, ठीक है। इसमें सबसे पहला आपका नाम आएगा, आपके फादर का नाम आएगा, सॉरी, ठीक है, नहीं इंडिविजुअल का नाम आएगा। जैसे मेरा नाम आकाश है तो सबसे पहले इसमें इंडिविजुअल का नाम आएगा, मेरा नाम आएगा। उसके बाद मैं सन और या डॉटर जो भी हूँ, मैं सन हूँ तो सन पे क्लिक कर दिया और उस अपने फादर का नाम आ जाएगा। जैसे मैंने लिख दिया महेंद्र, ठीक है, वो नाम लिख देना है। उसके बाद रेजिडेंस एड्रेस लिखना है, पूरा एड्रेस, पूरा एड्रेस लिखना है, ठीक है। बिलोंग टू या आपकी कम्युनिटी लिखनी है, कौन सी कास्ट से आते हैं, जिस कास्ट से आते हैं उस कास्ट का नाम लिखना है, जो भी आपकी जाति है वो जाति का नाम यहाँ पर लिख देना है। ये सब कुछ लिखने के बाद आपको करना क्या है, ठीक है। उसके बाद ओबीसी वगैरह ये सब ऑटो में आ जाएगा। उसके बाद आपको कैंडिडेट को साइन मारना है खुद को, ठीक है। साइन मारने के बाद अपना डेट लिख देना है। ये है आपका जो उसमें एट नंबर मांगा है। उसके बाद एक्स सर्विसमैन का ये अलग है, एक्स सर्विसमैन का भी सेम है, आपको नीचे साइन मारना है इंडिविजुअल को, ठीक है दोस्तों। तो ये था फॉर्म, इसको इस तरीका से भरना है। अब इसको भेजना कैसे है वो इम्पोर्टेंट बात है। ये फॉर्म भर लिया, सबको समझ में आ गया, अभी भी कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं, मैं उसको डेफिनेट सॉल्व करने की कोशिश करूंगा दोस्तों, ठीक है। अब इसके साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं वो मैंने डॉक्यूमेंट में यस नो में आपको सब कुछ बता दिया दोस्तों, ठीक है। सैलरी इसके अंदर अच्छी खासी मिलने वाली है दोस्तों, किसी के बहकाने में ना आए, किसी के बहकावे में आने वाली बात है नहीं। सैलरी बहुत अच्छी खासी मिल रही है और जबकि एस सी एस टी वालों को तो आने जाने का खर्चा भी दिया जा रहा है दोस्तों, ये बहुत बड़ी बात है इसके अंदर, ठीक है। अभी आपको फॉर्म भरना कैसे है, तो इसके लिए आपको एक एनवलप लेना है और एनवलप पर आपको करना क्या है, उस पर ब्लॉक लेटर्स में एक बड़े बड़े अक्षरों में उस एनवलप पर सबसे ऊपर लिखना है tenure based D B W personnel, ठीक है, ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस, ये लिखना है। उस पर लिखने के बाद नीचे उस, उस एनवलप पर आपको ये एड्रेस लिख देना है। इस एड्रेस पे टू मार के, टू ऊपर टू मारना, टू करना और नीचे इसको लिख देना एक तरफ, और इधर कॉर्नर में फ्रॉम मारना और फ्रॉम में आपका खुद का एड्रेस लिख देना कि जहाँ से आप इसको भेज रहे हो वो लिख देना। और लिखने के बाद इसको सिंपल जाके स्पीड पोस्ट करा देना है इस एड्रेस पर। दो या तीन दिन में आपका फॉर्म उधर पहुंच जाएगा, फॉर्म आपका एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। उसके बाद फिर आपकी परसेंटेज के आधार पर मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और उसके आधार पर आपका फाइनली सेलेक्ट मान लिए जाएंगे, क्योंकि उसके लिए प्रैक्टिकल को बुलाया जाएगा, आने जाने का खर्चा है। बहुत अच्छी जॉब है, बहुत अच्छी से अच्छी जॉब है दोस्तों, ठीक है। ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेस भले ही है, लेकिन जब आप सेलेक्ट हो जाओगे, आपका जॉब अच्छा होगा, आपके जो क-, काम करने से अगर वो खुश होगा डिपार्टमेंट, तो आपको कभी भी बाहर नहीं निकालेगा, आगे भी आपको पदोन्नति इसमें मिलती जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।